दक्ष प्रजापति ने एक बार बहुत बड़ा यज्ञ किया और उस यज्ञ में पहले उन्होंने वाजपेयी यज्ञ किया, उसके बाद बृहस्पति शव नाम का यज्ञ भी किया। बड़ा विशाल यज्ञोत्सव था। सभी देवता अपने विमानों में चढ़ चढ़ करके यज्ञ के दर्शन करने के लिए आ रहे थे। ब्राह्मण थे, बड़े बड़े ब्राह्मण थे, ऋषिगण थे, सारे देवता थे और दक्ष प्रजापति के सारे परिवार के कुटुंब के रिश्तेदार भी वहाँ आए हुए थे। देवता विमानों में बैठ बैठ करके जा रहे थे यज्ञ में शामिल होने के लिए। तो सती जी ने देखा ये सब विमान कहाँ जा रहे हैं। पूछा किसी से तो बताया गया कि आपके पिताजी बहुत बड़ा यज्ञ कर रहे हैं, उसमें सभी लोग जा रहे हैं। तो सती जी अपने पति के पास पहुंच गई। भूतनाथ से उन्होंने प्रार्थना की, हमारे पिताजी बहुत बड़ा यज्ञ कर रहे हैं, हमें वहाँ चलना चाहिए। महादेव ने कहा कि चलना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन बिना बुलाए नहीं जाना चाहिए। अपने ससुर के यहाँ मेरे मायके जाने में आपको क्या संकोच हो सकता है? तो महादेव ने कहा, संकोच की तो कोई बात नहीं है, लेकिन हमारा और दक्ष प्रजापति का पहले से ही मनोमालिन्य हो चुका है। एक बार ऐसी घटना हुई है जिसमें उन्होंने मेरा बहुत अपमान किया है, इसलिए बिना बुलाए नहीं जाना चाहिए। सती ने कहा, महादेव, मैं उस यज्ञ में शामिल होना चाहती हूँ। महादेव ने, देवाधिदेव महादेव बोले, दक्ष प्रजापति ने मेरा बहुत अपमान किया है, मैं नहीं जाऊंगा। सती जी दुखी हो गई, भगवान से मौन हो गए। बंधुओं से मिलने की इच्छा में बाधा पड़ जाने के कारण दुख हुआ। क्रोध से उनका चित्त व्याकुल हो गया। आंखों में आंसू भर कर के विलाप करने लगीं। भगवान शंकर को छोड़ कर के लंबी लंबी सांसें लेने लगीं और अपने पिता के घर चल दी, चल पड़ी। जाते हुए जब महादेव ने देखा तो उन्होंने कल्याण की कामना से सती जी के साथ उनके पार्षदों को, यक्षों को, गणों को साथ में भेज दिया। सती जी अपने सेवकों के साथ महादेव को छोड़ करके अपने पिता की यज्ञशाला में आ गईं। यज्ञशाला में परिवार वालों ने दक्ष के भय से उनका स्वागत नहीं किया, सत्कार नहीं किया। केवल एक बार माँ आई और माँ ने समाचार थोड़ा सा लिया और अपने पति के भय से फिर वापस चली गई। और दक्ष प्रजापति तो मिलने आए ही नहीं, आए ही नहीं।
सर्वलोकेश्वरी सती जी ने देखा, यज्ञ मंडप में समस्त देवताओं को स्थान दिया गया है। मंडल बनते हैं ना, आजकल मंडल बनाते हैं, यहाँ यज्ञ हो रहा है तो नवग्रह बने हैं, दस दिक्पाल बने हैं, नवग्रहों का निर्माण हुआ है, सप्तघृत मातिका का निर्माण हुआ है, चौसठ योगिनियों का निर्माण हुआ है। इन सब का आवाहन किया जाता है। निर्विघ्न यज्ञ यज्ञ की समाप्ति के लिए आवाहन होता है, परंपरा है, विधान है, और ये सब सच है, ये सब सत्य है, सत्य है मानने वालों के लिए। जिनको तर्क करना है उनके लिए कुछ भी सच नहीं है। तो सती जी ने देखा कि पिताजी माने दक्ष महादेव का अपमान कर रहे हैं। पिता भवन जब गई भवानी, सती जी को क्रोध आ गया, पिताजी के पास पहुंची। न अस्य लोके अस्ति अतिशया अतिशाया प्रिया, ऐसा कोई प्राणी नहीं है जो महादेव से बैर करता हो। क्यों? क्योंकि महादेव किसी से बैर नहीं करते। लोक में ऐसा कोई भी नहीं है जो शंकर को प्रिय ना हो। आपके मन में शंकर के प्रति द्वेष कैसे आया? पिताजी, प्रजापति को दोष नहीं, द्वेष नहीं करना चाहिए। दक्ष ने बैर बना लिया उनके साथ। सती जी उत्तर दिशा की ओर यज्ञशाला में बैठ गईं, आचमन किया, पीला वस्त्र ओढ़ लिया, संकल्प किया और अपने शरीर को छोड़ दिया। योग माया में स्थित हो गई और उन्होंने संकल्प किया, मैं जब तक जीवित रहूंगी तब तक दक्ष की पुत्री कहलाती रहूंगी, मैं दक्ष के दिए हुए शरीर का त्याग करती हूँ, दक्ष के दिए हुए शरीर का त्याग करती हूँ। छोड़ दिया। ये शक्ति है।